अस्लाम लेकूं, वेलकम टू माइ चैनल, आज हम बनाएंगे समोसा पत्टी, जिसे मांडा पत्टी भी कहते हैं और जिसके कई सारी युजिज हैं जिसे आप रूल भी बना सकती हैं, समोसी भी बना सकती हैं, छोटे वाले जो की बेकरियों में मिलते हैं, इसके लावा बनाना सीखेंगे सबसे पहले हम इसके लिए डो गून देंगे इसके लिए हमें मैदा चाहिए आल परपस फ्लार चार कप भरकर मैं मैदा ले रही हूं नमक चाहिए वन टी स्पून आप अपनी टेस्ट के साफ से कम या ज्यादा कर सकती हैं जितना आपको आटे में नमक आप उतना ही यूज़ करें इसके लावा आईल हमें चाहिए यानिकि तेल दो चमच बड़े हमें इस आटा गूनने में यूज़ होंगे और बात में हम इसक पानी है यह हजबे जरूरत हमें चाहिए होगा सबसे पहले हम नमक करेंगे मैदे में अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसमें आईल एट करेंगे यह दो टेबल स्पून मैं आईल इसमें एड़ कर रही हूँ बहुत ज्यादा आईल नहीं जिस्ट टेबल स्पून वो भी ज्यादा भर कर नहीं इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसे गुन देंगे गुनने के लिए मैं फिर से वही बात करूंगी कि आप ने इसमें एक दम से पानी एड़ नहीं करना आईस्टा एस्टा करके इसमें पानी एड़ करना है और अच्छी तरह से गुनते जाना है इसकी डो के लिए हम थोड़ा सा सखत आटा गुन देंगे बहुत ज्यादा नरम नहीं इसके लिए हमने थोड़ा सा सखत आटा गुनना है जो के नॉर्मल हम रोटियों के लिए आटा गुनते हैं तो उससे थोड़ा सा हमें सखत आटा चाहिए इसलिए हम थोड़ा संभल कर इसमें पानी यूज़ करेंगे आइस्ता आइस्ता करके आपने इसमें पानी एड़ करते जाना है और जैसे ही आपको लगे कि डोस सखत होती जा रही है तो आपने पानी का हाथ रोक लेना है यह आप देख सकती है कि इस स्टेज पर मैंसे लेकर आ गई हूँ थोड़ा सा सखत आटा है तो इसके उपर मैं थोड़ा सा पानी लगाऊंगी और इसे दस मिनट के लिए ढग कर रख दूँगी थोड़ा सा रेस्ट देंगे हम अच्छी तरह से मैंने इसे दस मिनट रेस्ट दे दिया है और अब हम पिरसे से गुन देंगे अच्छी तरह से इसे तकरीबन साथ आट मिनट तक हम इसे अच्छी तरह से गुन देंगे ताकि अच्छी से नरम सी डो त्यार हो जाए गर हातों पेचे पक रहा हो ताप हातों पर पानी लगा सकती है और इसके बाद हम इसे तकरीबन 30-40 मिनट के लिए ढखकर रखकर छोड़ देंगे और यह आप देख सकती है 30-40 मिनट के बाद यह अच्छे से हमारी डो तियार हो गई है और अब हम डो को बीच में से दो हिस्सों में लेकर आएंगे और एक हिस्से का हम ऐसे करके रोल बनाएंगे रोल बना लेने के बाद हम इसे कट करेंगे याद रखें डो को रेस्ट देना बहुत जरूरी है 30-40 मिनट रूम टेंपरेचर पर इसे आपने रख लेना है उसके बाद इसे यूज़ करना है तो ये बिल्कुल रेडी होगा बिल्कुल सौफ नरम मुलाइम आपका डो रेडी होगा अब हम इसके पेड़े बना लेंगे नॉर्मल साइस के पेड़े पेड़े बना लेने के बाद हम इस पर थोड़ा सा खुश्क मैदा चड़केंगे और इसे ढख कर तकरीबन 5 मिनट के लिए रेस्ट देने के लिए छोड़ देंगे मैं यहाँ पर थोड़े बड़े पेड़े ले रही हूँ क्योंकि मुझे वो वाले समोसा पटी बनाना है जो के कमर्शली मिलते हैं तो वो वाली पटी मैंने बनानी है 5 मिनट रेस्ट मैंने दे दिया है इसे और आप हम इसे बेलेंगे अब हम इसे इस तरह बेलेंगे कि मीडियम साइज की चपाती हमारी ऐसे करके त्यार हो जाए एक एक करके हमने सारी चपातिया बेल लेनी है साइट पर रखते जाना है इस तरह में दूसरे चपाती भी बेलूंगी और इसे भी साइट पर रखूंगी अब हम एक चपाती लेंगे और इसके उपर आईल लगाएंगे ब्रश की मदद से अच्छी तरह से आपने इसको आईल से कवर कर लेना है ऐसे करके कोई भी जगा आईल से खाली नहीं रहनी चाहिए ऐसे करके अराम अराम से आपने सारा आईल लगा लेना है और इसके उपर अब हम खुश्क मैदा चिड़केंगे खुश्क मैदा अच्छी तरह से डस्ट कर लेना है अगर ज्यादा भी हो जाए तो कोई बात नहीं अब ज्यादा भी एट कर सकती है जितना आपने इसमें ऑईल या फिर मैदा लगाया होगा तो उतना ही ये अच्छा बनेगा इसके बाद हम इसके उपर दूसरी चपाती रखेंगे और इस पर भी हम ऑईल लगाएंगे में खुश्क मैदे से डस्ट करेंगे और इसी तरह करके हम तक्रीबन छे चपातिया एक दूसरी के उपर रखेंगे पांसे च्छे चपातिया ही रखनी है इससे ज्यादा नहीं रखनी पांसे च्छे चपातियां बेल कर आपने एक दूसरे के उपर रखते जाना है और इसे ग्रीस करते जाना है और उसके बाद इस पर फलोर जो है खुश्क मैदा वो हमने इस पर डस्ट करते जाना है और इसी तरह करके हमने सारे बना लिये हैं और जो सबसे आखिर वाली चपाती होगी तो उस पर हम आईल नहीं लगाएंगे बस वो इसके उपर ऐसे करके रख देंगे अच्छी तरह से दबाएंगे और फिर हम इसकी एक बड़ी सी चपाती बेल लेंगे खुश्क मैदा च्छड़कते हुए फलोर पर किसी भी सर्फिस पर आप ऐसे करके खुश्क मैदा च्छड़कते हुए आप इसे बेलते जाएं और एक बड़ी सी चपाती बना ले अच्छी तरह से बेल ले इस तरह आप देख सकती है कि मैंने एक बड़ी चपाती इसकी बना ली है अब हम तवा गरम करेंगे तवे को पहले तीन-चार मिनट तक तेज आंच पे गरम करना है और फिर इसकी आंच बिल्कुल आइस्ता करकी बिल्कुल ही लो हीट पर इसे लेकर आना है और इसके उपर हमने ये जो हमने चपाती बनाई थी तो ये हम डालेंगे अब आपने इसे बिल्कुल लो हीट पर पकाना है तकरीबन दो से तीन मिनट आप देख सकती है कि इसका कलर आइसता आइसता चेंज होता जाएगा जैसे इसका कलर चेंज होना शुरू हो जाए आपको नज़र आ रहा होगा तो इसके बाद हम इसकी साइट पल्टेंगे इसको ध्यान से पकाना है यह बहुत ज़्यादा कुक ना हो जाए अगर यह बहुत ज़्यादा कुक हो गया तो फिर यह सक्त हो जाएगा नरब नहीं रहेगा अब हम इसकी साइट पल्टेंगे इसके जो पड़ते हैं वो अलग हो रही है इसी तरह हम इसे दूसरी साइट से भी कुप करेंगे और अब हम इसे उतार लेंगे दोनों तरफ से अच्छी तरह से एक से दो मिनट पका लेने के बाद हम इसे तब इसे उतार कर ऐसे किसी सर्फिस पर रखेंगे और इसे करके आइस्ता आइस्ता करके इसकी परते उतार लेंगे जो हमने चपातिया बनाई थी उसे हम आइस्ता आइस्ता करके इससे अलग कर लेंगे इसे ठंडा नहीं होने देना अगर यह ठंडा हो जाएगे तो फिर यह सखत हो जाएंगे और इससे अलग भी नहीं होंगे इस तरह करके मैंने सारी चपातिया इससे अलग कर ली है अब हम इसे ऐसे करके फोल्ड करेंगे और साइड से कट करेंगे फिर इसे खोलेंगे फिर दूसरी साइड से इससे ऐसे करके कट करेंगे यह पहले तो square shape में आ गया है और अब हम या तो आप ऐसे अंदाजे से ही कर लें या फिर ऐसा एक foot लेकर तो मैं 3 इंच के निशान लगा रही हूँ 3 इंच के मैंने निशान लगा कर ऐसे करके अब मैं काटूंगी आप चाहें तो चुरी की मदद से काट लें तेज चुरी की मदद से या पिर पीजा कटर की मदद से भी आप ऐसे करके काट सकती है कट कर लेने के बाद हम इसे अलग करेंगे धियान से इसे कट करना है और ये हमारी समूसा पट्टी त्यार है आप चाहें तो इसे फ्रश यूज़ करें या चाहें तो इसे बनाकर प्लास्टिक बेग में रैप करके ऐसे करके प्लास्टिक बेग हम लेंगे प्लास्टिक बेग के अंदर इसे डालेंगे और इसे अच्छी तरह से कवर करेंगे अगर आप चाहें तो आप इसे फ्रेश यूज़ कर लें और अगर आपने इसे बाद में यूज़ करना है तो आप इसे बेशक किसी प्लास्टिक बैग में डालकर अच्छी तरह से कवर करके आप इसे इसे फ्रीज भी कर सकती है freeze कर लेने के बाद जब भी आपको इसी use करने का एरादा हो तो आप इसे overnight के लिए fridge में रख दें बाहर room temperature पर आपने नहीं रखना फ्रीजर से निकाल कर पहले fridge में रखें और इसके पाद आप इसे use करें और अगर फ्रिज में रखना हो तो आप इसे दो से तीन दिन के अंदर यूज कर लें इससे ज्यादा आपने इससे नहीं रखना फ्रिज में यह आप देख सकती हैं कि मैंने इसे प्लास्टिक के अंदर डाल लिया है प्लास्टिक बैग है इसे मैंने इस से करके अब मैं इसके उपर टेप लगा रही हूँ ताकि ये टाइट हो जाए और इस सरफ फोल्ड करके मैंने पीछे के तरफ भी इस पर ऐसे करके टेप लगा लिया है और जो हमारा रेस्ट ओवर था तो इसे हम जाया नहीं करेंगे इसे भी हम काट कर किसी प्लास्टिक बैग में रखकर बात में पापड़ी के तोर पर यूज़ कर सकती है अब हम रोल बनाएंगे रोल बनाने के लिए मैंने थोड़े से चोटे पेड़े लिए हैं पेड़े उसी तरह बनाकर और उसी तरह हम बेलेंगे चोटे चोड़े ऐसे करके चोटी चपातिया आपने बेल लेनी हैं साइट पे रखता जाना है ये भी हम 5-6 अद़ चपातिया ही लेंगे एक वक्त में इस पे ऑईल लगाएंगे खुश्क मैदा चुड़ेंगे और दूसरी चपाति रखेंगे और इसी तरह हम खुश्क मैदा और ऑईल लगाकर इसे एक दूसरे के उपर रखते जाएंगे तकरीबन 6 चपातिया एक दूसरे के उपर रखकर आखरी वाले चपाति पर हमने ऑईल नहीं लगाना और इसके बाद हम इसे बेलेंगे इसे भी इसी तरह बेल कर एक चपाति बना कर हम तवे पर सेंकेंगे तवे को बहुत ज़्यादा होट नहीं होना चाहिए यह आप देख सकती है कि मैंने इसे तवे पर एड़ कर दिया है और अब आप देख सकती है कि जैसे इसका कलर चेंज होना शुरू हो जाए तो मैं इसकी साइड टर्न करूंगी साइड मैंने इसकी टरन कर ली है और आप देख सकती हैं कि इसकी चपातियां जो इसकी पर्ते हमने बनाई थी तो वो कैसे इसे असानी से अलाइदा होती जाएंगी इस तरह अगर आप इसे साइड से जाया नहीं करना चाहती तो आप जो गोल वाली चपातियां हैं उसे बीच में से कट कर लें और ऐसे करके ट्राइंगल शेप बना लें और अब हम जो मार्किट में जैसे के रोल पटी मिलती है उसके लिए हम क्या करेंगे कि सारी जो हमने चपाति बनाई थी उसकी सारी परते हम अलग कर देंगे फिर उसे ऐसे एक दूसरे के उपर रखेंगे फुट से निशान लगा कर हम ऐसे करके कट करेंगे दूसरी साइड से भी हमने ऐसे करके कट कर लेना है इसको स्क्यर शेप में ले आना है या आप देख सकती हैं कि मैंने ये बना लिये हैं तो ये हमारे रेडी है समोसा और रोल पटी आप इसे बना कर फ्रेशली यूज़ करें समोसे बनाने के लिए यूज़ करें रोल बनाने के लिए यूज़ करें या फिर आप इसे ऐसे किसी प्लास्टिक बैग में डाल कर बाद में यूस्ट करने के लिए फ्रीज भी कर सकती है इस तरह से करके मैंने इसे किसी मैंने इसे प्लास्टिक बैग में डाल लिया है और अब मैं इसे टाइटली रैप करूंगी ताके इसे हवा ना लगे याद हवा में नहीं छोड़ना वरने ये सख्त हो जाएंगी इसे हमेशा क्लोज करके रखना है ताकि इसे हवा ना लगे और जो लेफट ओवर था वो इसी तरह मैंने दूसरे शापर में डाल कर रबर बेंड चड़ा कर मैंने रख दिया है ये भी मैं फ्रीजर में रखूंगी और बाद में इसे पापड़ी के लिए यूज़ करूंगी तो ये हमारी समोसा पट्टी रोल पट्टी तियार है आप इ मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना